हेलो एवरीवन, हमने इस वीडियो से प्रीवियस वीडियो में फिक्स्ड पॉइंट्स समझे थे कि फिक्स्ड पॉइंट क्या होते हैं। इस वीडियो में हम नॉर्मल फॉर्म और nature of the Mobius transformation topic को कवर करेंगे। उससे पहले हम कुछ थ्योरम्स करते हैं। हमारी जो फर्स्ट थ्योरम है वो क्या है, show that generally there are two values of z as fixed points for which w is equal to z, but there is only one if a minus d का square plus four b c is equal to zero. हमें क्या कह रखा है कि जनरली हमारे पास जो फिक्स पॉइंट होते हैं वो दो ही होते हैं, ठीक है। पर अगर हमारे पास ये टर्म जीरो के इक्वल होगी ना, तो उस केस में हमारे पास सिर्फ एक ही फिक्स्ड पॉइंट होगा। ये हमें शो करना है। तो सबसे पहले आपको पता है कि हमारा Mobius transformation टॉपिक चल रहा था, ठीक है, तो हम Mobius transformation के लिए ही इसको प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं Mobius transformation. Let W is equal to A Z plus B upon C Z plus D, ठीक है, such that A D minus B C not equal to zero. हमें क्या प्रूव करना है, मैं फिर से बता रहा हूँ, हमें ये प्रूव करना है कि इस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हमारे पास जनरली कितने फिक्स्ड पॉइंट होते हैं, दो ही फिक्स्ड पॉइंट होते हैं, ठीक है। पर अगर a minus D का square plus four B C zero के इक्वल है तो उस केस में हमारे पास सिर्फ एक ही फिक्स्ड पॉइंट होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम फिक्स्ड पॉइंट निकालते हैं फिर इस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, तभी तो हम दिखा पाएंगे ना कि वो दो है या एक है या कब एक होगा, ये हम तभी दिखा पाएंगे। तो सबसे पहले हम इसके फिक्स्ड पॉइंट निकालते हैं। तो फिक्स्ड पॉइंट निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, मैंने आपको बताया था for fixed points, fixed points हमारे पास क्या होता है, W को हमें क्या पुट कर देना होता है, Z put कर देना होता है, ठीक है, ये निकालने के लिए। तो पुट कर देते हैं यहाँ W की जगह Z, तो पुट कर दो, तो Z is equal to A Z plus B upon C Z plus D आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अब क्या करेंगे, Z की वैल्यू को निकालेंगे, जो Z की वैल्यू आएगी वही हमारे फिक्स्ड पॉइंट होते हैं। तो Z की वैल्यू को निकालने के लिए पहले हम क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, इसको उधर ले जाओ तो Z into C Z plus D is equal to A Z plus B आ जाएगा। Z को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, C Z square plus D Z is equal to A Z plus B आ जाएगा, ठीक है। इस टर्म को इधर ले आओ तो C Z square plus D Z minus A Z, क्योंकि यहाँ प्लस था उधर जाके माइनस हो जाएगा, minus B is equal to zero आ जाएगा। अब सी जेड स्क्वायर प्लस इन दोनों में से जेड को कॉमन ले लो तो क्या आ जाएगा, D minus A minus B is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। इसमें से अगर मैं माइनस को कॉमन ले लूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, माइनस यहाँ प्लस की जगह माइनस हो जाएगा और ये बन जाएगा ए माइनस D, बाहर z minus b is equal to zero और यहाँ जो सी जेड स्क्वायर था वो एज it is. हमारे पास अब ये इक्वेशन आ चुकी है। अब आपको पता है हमें z की वैल्यू निकालनी है। Z की वैल्यू कैसे निकलेगी? पहली बात तो ये क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है किसमें, z में, ठीक है। आप देख सकते हो पहले z square है माइनस फिर ये z वाली टर्म है फिर कांस्टेंट है। ऐस, ऐसी फॉर्म की होती है ना quadratic equation, a x square plus b x plus c is equal to zero, ऐसी फॉर्म की होती है। ये आप देख सकते हो ये किसमें क्वाड्रेटिक है, एक्स में क्वाड्रेटिक है। सिमिलरली जो ये है ये आपकी z में क्वाड्रेटिक है, z square फिर z फिर b, ठीक है। तो जब हम ऐसी इक्वेशन के लिए x की वैल्यू निकालना चाहते हैं, क्यों निकालना चाहते हैं x की वैल्यू, क्योंकि ये x में क्वाड्रेटिक है, तो उसके लिए क्या फॉर्मूला होता है, minus b plus minus under root b square minus four a c by क्या आएगा, टू इंटू ए। यही फॉर्मूला होता है, यही फॉर्मूला हम इसके लिए भी अप्लाई करेंगे। तो क्या आ जाएगा, यहाँ हमारे पास ये z में क्वाड्रेटिक है इसलिए z की वैल्यू आएगी, वो क्या आएगी, z is equal to minus b. Minus b मतलब यहाँ क्या है, z के साथ जो होता है वो आपके पास b होता है, तो यहाँ a minus D है और साथ में माइनस भी लगा हुआ है, मतलब कि यहाँ जगह a minus D, ठीक है, क्योंकि एक माइनस ये लगा हुआ है, एक फॉर्मूले में लगा होएगा तो a minus D आ गया। Plus minus under root b square मतलब कि फिर से माइनस ए माइनस डी का स्क्वायर, तो माइनस ए माइनस डी का अगर आप स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, ए माइनस डी का स्क्वायर ही आएगा, क्योंकि माइनस का स्क्वायर प्लस होता है, ठीक है। तो आ जाएगा ए माइनस डी का square minus four into A C. इस इक्वेशन में ए कौन है, जो एक्स स्क्वायर के साथ लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ जेड स्क्वायर के साथ कौन लगा है, सी लगा हुआ है, इसका मतलब ए की जगह हम यहाँ क्या लेंगे, सी, ठीक है। और यहाँ सी कौन है, जो कांस्टेंट है, यहाँ कांस्टेंट कौन है, माइनस बी, तो इसका मतलब यहाँ जो सी होगा वो माइनस बी होगा, तो बी यहाँ लगा देते हैं और माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। अपॉन में two into A, two into A मतलब जो यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ जो लगा हुआ है, यहाँ कौन लगा है, जेड स्क्वायर के साथ सी लगा है, मतलब टू इंटू सी आ जाएगा, ठीक है। तो यही फॉर्मूला हमने यहाँ अप्लाई करा है। चलिए अब ये हमारे पास आ गई है जेड की वैल्यू। तो आप देख सकते हो यहाँ हमारे पास जेड की कितनी वैल्यूज आ रही हैं, दो वैल्यूज आ रही हैं, एक प्लस एक माइनस, है ना। तो मान लेते हैं जो हमारी प्लस वाली वैल्यू है वो क्या है, लेट क्यू जो है हमारे पास क्या है, A minus D plus under root A minus D का square plus four C B upon में टू सी। ये हमारे पास एक जेड की वैल्यू आ गई, एक फिक्स्ड पॉइंट आ गया। और आर की वैल्यू क्या है, A minus D minus under root A minus D का square plus four C B upon में टू सी। तो हमारे पास जनरली कितने फिक्स्ड पॉइंट होते हैं, दो फिक्स्ड पॉइंट होते हैं। बट हमें और क्या प्रूव करना है कि अगर ए माइनस डी का whole square plus four B C zero के इक्वल हो जाए तो उस केस में हमारे पास सिर्फ एक ही फिक्स्ड पॉइंट होगा। तो यहाँ देखिए, इसी में ही, इसी z की वैल्यू में देखिए, अगर मैं इसको क्या कर दूँ, जीरो कर दूँ, ए माइनस डी का square plus four B C वही तो है ना, इसको अगर मैं जीरो कर दूँ तो मेरे पास क्या आएगी z की वैल्यू, z की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी ए माइनस डी, ये प्लस माइनस वाला सिस्टम ही खत्म हो गया क्योंकि प्लस माइनस यहाँ जीरो हो जाएगा तो प्लस माइनस लगाओ ही ना, ठीक है, अपॉन में टू सी बचेगा। तो आप देख सकते हो अब यहाँ z की कितनी वैल्यू आई है, ए की आई है। इफ ए माइनस डी का स्क्वायर प्लस फोर सी बी किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है, ठीक है। तो इसका मतलब जनरली आपके पास किसी ट्रांसफॉर्मेशन के लिए दो ही फिक्स्ड पॉइंट होते हैं, ठीक है। यहाँ हम Mobius transformation की बात कर रहे हैं इसलिए हमने यहाँ Mobius transformation ली है, तो उसके लिए हमारे पास सिर्फ दो ही फिक्स्ड पॉइंट होते हैं, ठीक है। बट अगर आपके पास ए माइनस डी का whole square plus four B C zero के इक्वल है तो उस केस में हमारे पास एक ही फिक्स्ड पॉइंट होता है। यही हमें प्रूव करना था। नेक्स्ट देखते हैं next theorem. Prove that if there are two distinct fixed points Q and R, the transformation may be of the form W minus Q upon W minus R is equal to K Z minus Q upon Z minus R आ जाएगा, ठीक है। मतलब कि हमें क्या करना है, प्रूव करना है कि अगर हमारे पास फिक्स्ड पॉइंट दो है, ठीक है, इफ देयर आर दो फिक्स्ड पॉइंट, अगर दो फिक्स्ड पॉइंट है ना तो हम ट्रांसफॉर्मेशन को एस इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन को इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है, ये वाली फॉर्म में। यहाँ के की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो इसको प्रूव करते हैं। सबसे पहले तो हम कोई दो फिक्स्ड पॉइंट को मानेंगे, तो मान लेते हैं लेट क्यू एंड आर, हमारे पास दो फिक्स्ड पॉइंट है, Q and R be two fixed points, ये हमारे पास कोई भी दो फिक्स्ड पॉइंट्स हैं। आपको पता है ना फिक्स्ड पॉइंट क्या होते हैं, जेड की वैल्यूज, ठीक है। और फिक्स्ड पॉइंट हम निकालते कैसे हैं, कैसे निकालते हैं, जैसे हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन है W is equal to A A Z plus B upon C Z plus D, यही ट्रांसफॉर्मेशन आपको लेनी है क्योंकि हम Mobius transformation के अंदर इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन मान लेते हैं हमारे पास है, ठीक है। अब मुझे यहाँ क्या करना पड़ेगा, फिक्स पॉइंट निकालने के लिए W की जगह Z पुट कर दो, ठीक है। Z पुट करोगे तो क्या आ जाएगा, Z is equal to A Z plus B upon C Z plus D। फिर से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके हमारे पास एक इक्वेशन आएगी, वो इक्वेशन क्या आएगी जो हमने अभी पिछली थ्योरम में लिखी थी। देखिए यहाँ मैंने क्या किया था, W की जगह Z ही पुट करा था, उसके बाद मेरे पास क्या इक्वेशन आ गई थी, ये इक्वेशन निकल के आ गई थी, यही इक्वेशन को मैं सीधा वहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। अब देखिए, अब क्यू और आर क्या है, फिक्स्ड पॉइंट्स हैं। अगर क्यू आर फिक्स्ड पॉइंट है मतलब कि ये जेड की वैल्यूज हैं, तो उस केस में क्या होगा, हम इस इक्वेशन के अंदर अगर क्यू और आर की वैल्यू को पुट करेंगे तो ये दोनों जो पॉइंट्स हैं इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि क्यू और आर क्या है, फिक्स्ड पॉइंट्स है, मतलब जेड की वैल्यूज ही हैं। तो अगर मैं इस इक्वेशन के अंदर इसको पुट कर देता हूँ क्यू और आर को, ठीक है, तो हमारे पास ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी, क्योंकि ये इक्वेशन हमने कैसे बनाई है, डब्ल्यू को जेड पुट करके ही बनाई है। और डब्ल्यू को जेड कब पुट करते हैं, जब हम फिक्स्ड पॉइंट निकालते हैं। फिक्स्ड पॉइंट हमें पर पहले के गिवन है क्यू और आर, इसका मतलब ये दोनों जो पॉइंट्स हैं इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। तो मैं पहले इस इक्वेशन में क्यू पुट कर देता हूँ, C Q square minus A minus D Q minus B is equal to zero, ठीक है। आर भी इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा तो आर को भी मैं यहाँ पुट कर देता हूँ, तो C R square minus A minus D R minus B is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में मैं इस क्यू को अंदर मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, सी क्यू स्क्वायर माइनस इस क्यू को अंदर मल्टीप्लाई कराऊंगा और माइनस को भी अंदर मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, तो ये आ जाएगा minus A Q plus D Q minus B is equal to zero. और यहाँ मैं आर को अंदर मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो क्या आएगा, C R square minus, minus को भी अंदर मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ तो minus A R minus, minus नहीं plus D R minus B is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में अब हम क्या करेंगे, डी क्यू माइनस बी को मैं उधर ले जाता हूँ और इसमें से डी आर माइनस बी को मैं उधर ले जाता हूँ, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, C Q square minus A Q, इसको उधर लेकर जाऊंगा तो क्या आ जाएगा, बी माइनस डी क्यू, ठीक है। Similarly C R square minus A R is equal to, इसको मैं उधर ले जाता हूँ तो बी माइनस डी आर आ जाएगा, ठीक है। ये आ गई, इसको मैं इक्वेशन नंबर वन मान लेता हूँ, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लेता हूँ। अब देखिए, अब हमें करना क्या है, हमें तो ये प्रूव करना है ना कि अगर हमारे पास दो फिक्स्ड पॉइंट है क्यू और आर, ठीक है, तो हमारे पास ये फॉर्म आएगी, मतलब कि हमारे पास ये इक्वेशन आएगी, ट्रांसफॉर्मेशन इस फॉर्म की आएगी, ठीक है। तो हम ना क्या करते हैं, हम ना यहाँ से एल एच एस को ले लेते हैं और आर एच एस को प्रूव कर देंगे। तो मतलब हमें क्या करना है, हमें यहाँ से एल एच एस उठाना है और आर एच एस को प्रूव कर देना है। तो लेते हैं taking L H S of equation, इसको अगर मैं स्टार इक्वेशन मान लूँ, इक्वेशन स्टार, ठीक है। तो एल एच एस क्या है, W minus Q upon W minus R है, ठीक है। डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, ये रही A Z plus B upon में C Z plus D minus Q upon, यहाँ भी डब्ल्यू की वैल्यू पुट करेंगे, A Z plus B upon C Z plus D minus R आ जाएगा। यहाँ एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम लेंगे तो A Z plus B minus Q into C Z plus D आ जाएगा, अपॉन में C Z plus D upon में A Z plus B minus R into C Z plus D upon में C Z plus D. LCM लिया मैंने नीचे भी और ऊपर भी, ये कट गया, ठीक है। आपके पास अब क्या आ जाएगा, यही लिख रहा हूँ मैं, ऊपर वाली term as it is A Z plus B, मैं साथ साथ इस माइनस क्यू को अंदर मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, ठीक है। तो minus Q C Z minus Q D आ जाएगा, ठीक है, अपॉन में A Z plus B minus minus R को भी अंदर मल्टीप्लाई करवा दूंगा तो minus R C Z plus minus R D आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से जो जेड वाली जो टर्म्स है ना उनको इकट्ठा कर लो, ये वाली जेड है, बाकी यहाँ जेड है, यहाँ जेड है, इसको इकट्ठा कर लो तो ये आ जाएगा ए माइनस क्यू सी, और यहाँ से जेड को कॉमन निकाल देता हूँ, ठीक है, और बाकी जो टर्म्स है उनको इकट्ठा लिख दो, plus B minus Q D upon में यहाँ भी जेड जेड वाली टर्म्स को इकट्ठा लिख के जेड को कॉमन निकाल दो तो ए माइनस आर सी, इसमें से जेड को कॉमन निकाल दिया, plus B minus R D आ जाएगा, ठीक है। अब बी माइनस क्यू डी की वैल्यू आप इक्वेशन नंबर वन से देख सकते हो। इक्वेशन नंबर वन से बी माइनस क्यू डी की वैल्यू क्या है, C Q square minus A Q है, तो वो मैं यहाँ पुट कर देता हूँ। और similarly B minus R D की वैल्यू क्या है, यहाँ से इक्वेशन नंबर टू से C R square minus A R, ये मैं यहाँ पुट कर देता हूँ। तो मेरे पास क्या आ जाएगा, A minus Q C into Z plus यहाँ क्या लिखूंगा, C Q square minus A Q upon में A minus R C into Z plus यहाँ क्या लिखूंगा, C R square minus A R. अब देखिए यहाँ से ऊपर आप ये देख सकते हो इसमें से क्यू कॉमन निकल रहा है और नीचे में से आर कॉमन निकल रहा है, तो ये कर देते हैं A minus Q C into Z as it is, ठीक है, प्लस यहाँ से क्यू को कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A Q sorry C Q minus A आ जाएगा, ठीक है, अपॉन में A minus R C into Z plus यहाँ से आर को कॉमन लें तो आर और यहाँ आ जाएगा सी आर माइनस ए आ जाएगा, क्योंकि एक आर को कॉमन लिया तो एक आर को कॉमन लिया ना यहाँ, तो यहाँ तो आर स्क्वायर है तो एक आर यहाँ मतलब बच जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में A minus Q C into Z, यहाँ से मैं अगर मैं माइनस को कॉमन ले लेता हूँ तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, ए माइनस क्यू सी बन जाएगा माइनस को कॉमन लेने के कारण, तो यहाँ भी ए माइनस क्यू सी बन जाएगा, यहाँ भी ए माइनस क्यू सी बन जाएगा, तो इसको मैं बाद में कॉमन ले लूँगा। सिमिलरली नीचे भी अगर मैं यहाँ माइनस कॉमन ले लेता हूँ तो ये क्या बन जाएगा, ए माइनस सी आर बन जाएगा, ये भी ए माइनस सी आर है, ये भी ए माइनस सी आर है, तो फिर मैं नीचे से भी कॉमन ले लूँगा, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ से माइनस को कॉमन लेता हूँ तो मेरे पास क्या बचेगा, क्यू यहाँ बन जाएगा ए माइनस सी क्यू, ठीक है, अपॉन में A minus R C into Z, यहाँ से भी माइनस को कॉमन लूँगा तो minus R A minus C R. Next step में यहाँ भी ए माइनस क्यू सी है, यहाँ भी ए माइनस क्यू सी है, तो इसको कॉमन ले, ले लेते हैं, ए माइनस क्यू सी मैंने कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचा, यहाँ जेड बचेगा माइनस यहाँ क्यू बचेगा, अपॉन में यहाँ से भी ए माइनस आर सी को कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ बचेगा z माइनस और यहाँ आर बचेगा, ठीक है। तो ये आ गया। तो हमारे पास जो लेफ्ट हैंड साइड में चल रहा था वो क्या चल रहा था, W minus Q upon W minus R, और राइट हैंड साइड हमारे पास ये आ चुकी है। तो इसको मैं लिख देता हूँ नेक्स्ट पेज पे। तो मेरे पास ये आ चुका है, ठीक है। जो ये वाली टर्म है ना, ये वाली, इसको मैं के मान लेता हूँ, स्मॉल के, ठीक है। तो ये आ जाएगा K into Z minus Q upon Z minus R is equal to W minus Q upon W minus R. यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, ठीक है। और इसको हम नॉर्मल फॉर्म भी कहते हैं। क्या कहते हैं, नॉर्मल फॉर्म। जब आपके पास जो फिक्स्ड पॉइंट्स हैं वो कितने हैं, दो हैं, तो ये आपकी क्या होती है, नॉर्मल फॉर्म होती है जब आपके फिक्स्ड पॉइंट दो हैं, ठीक है। इसका यूज़ कब होगा, क्वेश्चन में कैसे होगा, मैं आपको इसी वीडियो में आगे करवाऊंगा, ठीक है। अभी के लिए आप ये याद रखना, जब फिक्स्ड पॉइंट दो होते हैं तो आप, तब आपकी जो नॉर्मल फॉर्म होती है वो ये होती है, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट थ्योरम करते हैं। नेक्स्ट थ्योरम में हमें क्या क्या रखा है, show that if there is only one fixed point say Q, then the transformation may be of the form one upon W minus Q is equal to one upon Z minus Q plus K. हमें यह क्या क्या रखा है, अगर आपके पास एक ही फिक्स्ड पॉइंट है, if there is only one fixed point, मान लेते हैं वो फिक्स्ड पॉइंट क्या है, क्यू है, तो आपकी जो ट्रांसफॉर्मेशन होगी ना वो इस फॉर्म की होगी। ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि क्यू हमारे पास क्या है, फिक्स्ड पॉइंट है। मानना क्या है, वो तो क्वेश्चन में गिवन है कि क्यू आपके पास क्या है, फिक्स्ड पॉइंट है, एक फिक्स्ड पॉइंट है, ठीक है। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि हम फिक्स्ड पॉइंट निकालते कैसे हैं। आपको पता है अगर आपके पास ये ट्रांसफॉर्मेशन है A Z plus B upon C Z plus D, ये Mobius transformation है, तो इसके हेल्प से आपको क्या करना है, फिक्स्ड पॉइंट निकालने हैं। तो फिक्स्ड पॉइंट आप कैसे निकालोगे, डब्ल्यू को क्या पुट कर देते हैं, जेड पुट कर देते हैं, ठीक है। तो डब्ल्यू की जगह जेड पुट करोगे, A Z plus B upon C Z plus D, फिर से क्या होगा, एक आपके पास इक्वेशन बन के आएगी C Z square minus A minus D Z minus B is equal to zero, ठीक है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के बाद आपके पास क्या आएगी, ऐसी इक्वेशन आ जाएगी पूरा सॉल्व सोल्व करने के बाद, ठीक है। हमने ये देखा था फर्स्ट थ्योरम के अंदर, इसमें जो ये जेड है, ठीक है, क्योंकि ये जेड में क्वाड्रेटिक है ना, तो जो इसमें जेड है उसकी वैल्यू क्या होती है, फर्स्ट थ्योरम में देखिए जाके इस वीडियो की, ये देखिए जेड की वैल्यू क्या होती है, ये होती है, ठीक है। हमने फॉर्मूला लगाया था क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए, ये जेड की वैल्यू निकल के आ गई थी, तो यही वैल्यू मैं वहाँ लिख देता हूँ। तो देखिए हमारे पास ये आ चुका है, ठीक है। बट हमें क्या क्या रखा है कि हमने सिर्फ एक ही फिक्स्ड पॉइंट लेना है। तो अगर आपके पास एक ही फिक्स्ड पॉइंट होता है वो कब होता है, एक ही फिक्स्ड पॉइंट कब होगा, अगर यहाँ प्लस माइनस वाला सिस्टम गायब हो जाए, मतलब कि यहाँ एक प्लस वाली टर्म होती है, एक माइनस वाली टर्म होती है, तो इससे तो जेड की दो वैल्यूज होगी, बट हमें तो एक ही फिक्स्ड पॉइंट निकालना है ना, तो एक फिक्स्ड पॉइंट कब निकलता है, जब ये वाली टर्म जो होती है वो जीरो हो जाती है, ठीक है। तो अगर ये टर्म जीरो हो जाएगी तो आपके पास जो जेड की वैल्यू आएगी वो क्या आ जाएगी, A minus D upon two C आ जाएगी। तो आपको जो एक फिक्स्ड पॉइंट है, जब आपके आपसे बात की जाए ना कि आपके पास एक ही फिक्स्ड पॉइंट है, तो वो फिक्स्ड पॉइंट क्या होता है, A minus D upon two C होता है, ठीक है। और यहाँ हमने फिक्स पॉइंट को क्या नाम दिया है, एक फिक्स पॉइंट को क्यू नाम दिया है, तो यहाँ जेड की जगह मैं क्यू पुट कर दूंगा, तो Q is equal to A minus D upon two C आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, फिक्स्ड पॉइंट है, ये क्यू की वैल्यू है, ठीक है। चलिए हमारे पास एक फिक्स्ड पॉइंट है, हमें प्रूव क्या करना है, हमारे पास जो ट्रांसफॉर्मेशन होती है वो इस फॉर्म की होती है, ये हमें चीज़ प्रूव करनी है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि क्यू की वैल्यू ये होगी अगर आपके पास फिक्स पॉइंट क्या है, एक है, ठीक है। और ये एक इक्वेशन इसका यूज़ होगा, इस इक्वेशन का एक यूज़ होगा, ये भी हम याद रखेंगे। तो हमारे पास जो फिक्स पॉइंट था वो ये था, ठीक है। यहाँ से मैं ना टू सी को उधर मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, टू टू सी क्यू आ जाएगा is equal to A minus D आ गया। यहाँ से मैं डी की वैल्यू निकालूंगा तो क्या आ जाएगा मेरे पास, A minus two Q C आ जाएगा, ठीक है। ये डी की वैल्यू। एक मैंने इक्वेशन आपको कहा था वो याद रखनी है, C Z square minus A minus D Z minus B is equal to zero. इसको वन मान लो, इसको टू मान लो। अब देखिए आपके पास जो क्यू है वो क्या है, वो फिक्स्ड पॉइंट है। क्यू क्या है, फिक्स्ड पॉइंट है, ठीक है। फिक्स्ड पॉइंट क्या होता है, जो जेड की वैल्यूज होती हैं वही फिक्स्ड पॉइंट होता है, ठीक है। अगर क्यू आपका फिक्स्ड पॉइंट है तो इसका मतलब वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, जहाँ जहाँ जेड है वहाँ वहाँ हम क्यू रख सकते हैं, क्योंकि जो फिक्स्ड पॉइंट होता है वो जेड की वैल्यूज ही होता है जब हम डब्ल्यू को जेड पुट कर देते हैं, ठीक है। और जो ये इक्वेशन आई है ये आपकी डब्ल्यू को जेड पुट करने के बाद ही आई है। यहाँ से देखिए डब्ल्यू को जेड पुट करा तभी ये इक्वेशन अब निकल के आई है ना। इसका मतलब जब हम फिक्स्ड पॉइंट निकाल रहे हैं तभी हमारे पास ये इक्वेशन आई है। तो जो फिक्स्ड पॉइंट हमारे पास है क्यू, अगर वो मैं यहाँ पुट कर दूँ तो ये क्यू इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इस क्यू को मैं इसमें पुट कर देता हूँ इक्वेशन नंबर टू में, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर टू में अगर मैं पुट करता हूँ, इसको इक्वेशन नंबर टू ना मानो अभी के लिए, जेड की जगह क्यू पुट कर दो तो ये आ जाएगा C Q square minus A minus D Q minus B is equal to zero. यहाँ क्यू को अंदर मल्टीप्लाई करवा दो, C Q square minus A Q plus D Q minus B is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में B minus sorry D Q minus B है ना, इसको उधर ले जाओ तो आपके पास आ जाएगा C Q square minus A Q is equal to B minus D Q आ जाएगा। ये आपके इक्वेशन नंबर टू है, ठीक है। अब देखिए अब आपको क्या प्रूव करना है कि ट्रांसफॉर्मेशन आपकी क्या है, ये है। यहाँ आप क्या करो, आप लेफ्ट हैंड साइड को उठाओ, ठीक है, उसको आप राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव कर देना। तो मैं यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड को उठा रहा हूँ, तो उठाओ, तो यहाँ मैंने वही किया, one upon W minus Q को मैंने उठाया। डब्ल्यू की वैल्यू आपको पता है A Z plus B upon C Z plus D होती है, वो मैंने यहाँ पुट कर दिया, माइनस क्यू आ गया। यहाँ मैंने नीचे एलसीएम लिया, एलसीएम लेने के बाद सी जेड प्लस डी को ऊपर भेज दिया यहाँ, ठीक है। एलसीएम लेने के बाद क्या आ गया नीचे, A Z plus B minus Q into C Z plus D, ठीक है। एलसीएम लेने के बाद ये इसके साथ चला जाएगा ना, और पूरे के नीचे ये आ जाएगा, फिर इसको मैं रेसिप्रोकल करके ऊपर भेज दूंगा जैसे यहाँ करा मैंने, ठीक है। उसके बाद minus Q C Z plus D आ गया था ना, तो यहाँ क्यू को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। ये स्टेप नहीं अभी करना, ये गलत है। आप क्या करो, क्यू को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, C Z plus D upon A Z plus B minus Q C Z minus D Q आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में हम क्या करेंगे, C Z plus D upon में आप क्या करो, बी और माइनस डी क्यू को इकट्ठा लिख दो, तो A Z minus Q C Z, इसको मैंने पहले लिख दिया, ठीक है, प्लस में बी माइनस डी क्यू को मैंने इकट्ठा लिख दिया। अब बी माइनस डी क्यू की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, इक्वेशन नंबर टू से C Q square minus A Q put कर सकता हूँ, तो आ जाएगा C Z plus D upon में A Z minus Q C Z plus इसकी जगह मैं क्या पुट कर दूंगा, C Q square minus A Q, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू से यहाँ मैंने पुट कर दिया। अब यहाँ से जो नीचे है ना, जहाँ जहाँ जेड है, ये जेड है, ये जेड है, ठीक है, इसमें से जेड को कॉमन निकाल लो, तो C Z plus D upon में यहाँ से मैं क्या करूँगा, जेड को कॉमन निकाल लूँगा, तो आ जाएगा ए माइनस सी क्यू आ जाएगा, प्लस इसमें से क्यू को कॉमन निकाल दो, तो क्यू को कॉमन निकालने के बाद सी क्यू माइनस ए आ जाएगा, ठीक है। ऊपर ना इक्वेशन नंबर वन से देखिए डी की वैल्यू क्या है, A minus two Q C है, ठीक है। तो मैं यहाँ डी की जगह A minus two Q C put कर देता हूँ यहाँ, तो ये आ जाएगा A minus two Q C आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। अगर मैं यहाँ से भी माइनस को कॉमन ले लूँ यहाँ से, तो ये क्या बन जाएगा, ए माइनस सी क्यू बन जाएगा, ए माइनस सी क्यू, और माइनस यहाँ बाहर आ जाएगा, मैंने माइनस कॉमन ले लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी ए माइनस सी क्यू है, यहाँ भी ए माइनस सी क्यू है, कॉमन निकाल सकता हूँ, तो ए माइनस सी क्यू मैंने क्या निकाल दिया, कॉमन निकाल दिया, ठीक है। यहाँ क्या बचेगा, जेड माइनस क्यू बचेगा। ऊपर क्या है, सी जेड, यहाँ से भी मैं माइनस को कॉमन ले रहा हूँ तो ये आ जाएगा two C Q minus A आ जाएगा, ठीक है। यहाँ इन दोनों में से मैंने माइनस को कॉमन ले लिया, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, जहाँ यहाँ से आप कॉमन ना लो, आप क्या करो सीधा स्टेप, यहाँ टू सी क्यू है ना, है ना, टू क्यू सी जहाँ सी क्यू है, इसको आप ऐसे लिख सकते हो, A Q minus Q C minus Q C ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। Minus Q C minus Q C क्या हो जाएगा, माइनस टू क्यू सी तो हो जाएगा, ठीक है, और minus A plus C Z as it is upon में Z A minus C Q into, sorry यहाँ आना था, मैंने यहाँ से कॉम, ये जो नीचे वाला स्टेप है ये सेम ही फॉलो करना है जो यहाँ मैंने करा था, A minus C Q into Z minus Q आ जाएगा, ठीक है। तो one upon W minus Q किसके इक्वल आ गया, इसके इक्वल आ गया, वो मैं नेक्स्ट पेज पे लिख रहा हूँ। हमारे पास ये आ गया था, एक माइनस सी क्यू को इसके साथ लगा दो, एक माइनस सी क्यू को इसके साथ लगा दो, तो ये आ जाएगा C Z minus C Q plus A minus C Q upon में A minus C Q into Z minus Q आ जाएगा, और यहाँ one upon W minus Q आ गया, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में अब हम क्या करेंगे, इसको मैं इसके नीचे ले जाऊंगा और इसको मैं इसके नीचे भी ले जाऊंगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, C Z minus C Q upon में A minus C Q into में Z minus Q plus A minus C Q upon में A minus C Q into Z minus Q. इसको मैं इस पूरे को इसके नीचे ले गया, डिनोमिनेटर को मैं इसके नीचे भी ले गया, ठीक है, तो मेरे पास ये आ गया। अब देखिए यहाँ से अगर मैं सी को कॉमन लूँ तो क्या बन जाएगा, जेड माइनस क्यू बन जाएगा। सी को कॉमन लिया मैंने इसमें से, ठीक है, जेड माइनस क्यू से जेड माइनस क्यू कट गया, यहाँ से ए माइनस सी क्यू से ए माइनस सी क्यू कट गया, तो यहाँ क्या बचेगा, C upon A minus C Q, और यहाँ क्या बचेगा, one upon Z minus Q, ठीक है, one upon W minus Q as it is. इसको मैं के पुट कर देता हूँ, K plus one upon Z minus Q is equal to one upon W minus Q, और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। नेक्स्ट थ्योरम पे चलते हैं। एक बात और, इसको हम क्या कहते हैं, नॉर्मल फॉर्म कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, नॉर्मल फॉर्म। ये नॉर्मल फॉर्म कब बनती है, जब आपके पास फिक्स्ड पॉइंट कितने होते हैं, एक ही होता है, ठीक है। जब फिक्स्ड पॉइंट एक है तब नॉर्मल फॉर्म क्या बनेगी, ये बनेगी। जब दो फिक्स्ड पॉइंट होते हैं तो उस केस में मैंने आपको पिछली थ्योरम जो करवाई थी ना, उसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन वाली फॉर्म थी वो आपकी फॉर्म बनेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट थ्योरम करते हैं। Show that if there is only one finite fixed point P, ठीक है, and other fixed point is infinity, then transformation की जो फॉर्म होगी वो ये होगी, ठीक है। मतलब कि अगर आपके पास एक फिक्स्ड पॉइंट है जो कि फाइनाइट है और एक और फिक्स्ड पॉइंट है जो कि इन्फिनिटी है, ठीक है, तब आपकी जो ट्रांसफॉर्मेशन की फॉर्म क्या होगी, ये होगी। सबसे पहले तो हमने देखा था कि आपके फिक्स्ड पॉइंट वाले टॉपिक्स में मैंने आपको चार रिजल्ट्स करवाए थे। चार रिजल्ट्स में से आपके पास जो चौथा रिजल्ट था उसमें क्या था कि अगर आपके पास ऐसे दो फिक्स पॉइंट हैं जिनमें से एक फाइनाइट है, एक क्या है फाइनाइट है और दूसरा इन्फिनिटी पर है, तो उस केस में आपके पास जो सी होता है ना वो ज़ीरो के इक्वल होता है और ए माइनस डी जो होता है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो होता है, या हम कह सकते हैं A not equal to D होता है, क्योंकि अगर ए डी के इक्वल हो जाएगा तो उस केस में ये ज़ीरो बनेगा, ठीक है। अगर A minus D not equal to zero है इसका मतलब ए भी अलग है और डी भी अलग है, ये दोनों सेम नहीं है, ठीक है। तो ये आपको चीज़ याद रखनी है कि आपके पास अगर दो फिक्स्ड पॉइंट है और उसमें से एक इन्फिनिटी है और एक फाइनाइट है, तब ये कंडीशन होती है, ठीक है। तो यहाँ हमें यही कह रखा है कि आपके पास दो फिक्स्ड पॉइंट है, वन फाइनाइट है और दूसरा इन्फिनिटी है, और हमें प्रूव क्या करना है, जो आपकी ट्रांसफॉर्मेशन होगी इस फॉर्म की बन जाएगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो हम कंडीशंस लिखते हैं जो हमने पढ़ी थी। कंडीशन क्या थी, एक तो सी ज़ीरो के इक्वल होगा और A not equal to D के इक्वल होगा, ठीक है। चलिए अब हमें ये चीज़ प्रूव करनी है। इस चीज़ को प्रूव करने के लिए क्या करना होता है, सबसे पहले तो एक ट्रांसफॉर्मेशन लो, W is equal to A Z plus B upon C Z plus D आएगा, ठीक है। सी तो बट ज़ीरो के इक्वल है तो यहाँ इसको मैं ज़ीरो पुट कर देता हूँ, तो आपके पास क्या आ जाएगा, W A Z plus B upon D आ जाएगा। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, W is equal to A by D into Z plus B by D आ जाएगा, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर वन मान लो, ट्रांसफॉर्मेशन आ गई। अब एक बात और है, यहाँ हमें क्या कह रखा है, जो फाइनाइट फिक्स पॉइंट है ना वो क्या है, पी है। फाइनाइट फिक्स पॉइंट क्या है, P है, ठीक है। तो फिक्स पॉइंट है, फिक्स पॉइंट मतलब z की वैल्यूज ही होती हैं। अगर z की वैल्यू होता है वो इसको सेटिस्फाई करेगा, z की जगह मैं हमें p put कर सकता हूँ तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। और आपको पता है फिक्स पॉइंट निकालने के लिए और हम क्या करते हैं, W को Z put कर देते हैं। तो यहाँ पहले मैं तो W को Z put करता हूँ, W को Z put करा तो Z is equal to A Z by D plus B by D. अब देखिए हमारे पास यहाँ फिक्स्ड पॉइंट क्या है, P है, ठीक है। और ये इक्वेशन हमने कैसे बनाई है, W को Z put करने के बाद ही बनाई है। W को Z हम कब पुट करते हैं, जब हमें फिक्स पॉइंट निकालना होता है, और फिक्स पॉइंट तो हमें यहाँ गिवन है पहले ही P, ठीक है। इसका मतलब जो ये इक्वेशन हमारे पास आई है W को Z put करने के बाद, ये P मतलब कि इसको जो है P satisfy कर सकता है, ठीक है। इसमें अगर मैं Z की जगह P put कर देता हूँ वो इसको सेटिस्फाई करेगा, तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। मैं P को यहाँ पुट कर सकता हूँ क्योंकि P fix point है और ये इक्वेशन ही फिक्स पॉइंट निकालने के लिए बनाई गई है W को Z put करने के बाद, ठीक है। तो मैं यहाँ पुट कर सकता हूँ। अब देखिए हमें करना क्या है, हमें तो W minus P को इसके इक्वल प्रूव करना है। तो W minus P मैं लूँगा, लेफ्ट हैंड साइड लूँगा और उसको राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव कर दूंगा। तो W मेरे पास क्या है, ये रहा A Z minus D plus B upon D है, ठीक है। माइनस पी लेना है, मतलब माइनस पी, पी क्या है, ये रहा A P by D, minus को अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो माइनस बी बाई डी आ जाएगा। बी बाई डी से बी बाई डी कट गया, आपके पास क्या आ गया ए बाई डी, यहाँ से भी ए बाई डी, यहाँ से भी ए बाई डी को मैं कॉमन लूँगा तो क्या आ जाएगा, जेड माइनस ए पी आ जाएगा। ए बाई डी को मैं के पुट कर देता हूँ तो k into Z minus P आ जाएगा। तो हमारे पास W minus P किसके इक्वल आ गया, k into Z minus P के इक्वल आ गया। यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, ठीक है। तो जब आपके पास दो फिक्स पॉइंट होते हैं जिनमें से एक फाइनाइट है और एक इनफाइनाइट है, तो उस केस में आपके पास ट्रांसफॉर्मेशन इस फॉर्म की होती है। चलिए अब हम बात करते हैं नेचर ऑफ Mobius transformation की। अगर आपको कहा जाए कि इस ट्रांसफॉर्मेशन का नेचर निकालो तो आपको क्या चीज़ निकालनी है वो मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए अगर आपके पास कोई Mobius transformation है और उसके पास एक ही फिक्स्ड पॉइंट है, ठीक है, तब आपकी Mobius transformation का जो नेचर होगा ना वो पैराबोला होगा। क्या होगा, पैराबोला होगा। तो यही नेचर होता है, मतलब कि यही चीज़ बतानी है कि वो पैराबोला है या फिर हाइपरबोला है, ठीक है, जहाँ आगे आगे मैं बताऊंगा क्या क्या नेचर हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई ट्रांसफॉर्मेशन गिवन है Mobius transformation और उसका फिक्स्ड पॉइंट क्या आ रहा है, एक ही आ रहा है, तब आपका आप क्या कहोगे, उसका जो नेचर है वो क्या है, पैराबोलिक है। ऐसे नेचर निकालना है हर क्वेश्चन में। सेकंड क्या है, अगर आपके पास Mobius transformation है, अब Mobius transformation, ठीक है, और मान लेते हैं उसके पास दो फिक्स्ड पॉइंट है, दो फिक्स्ड पॉइंट्स हैं, ठीक है। अगर दो फिक्स्ड पॉइंट है तो उसको हम कैसे लिख सकते हैं, यह अभी हमने देखा था W minus Q upon W minus R is equal to K into Z minus Q upon Z minus R, ऐसे लिख सकते हैं ना इसको। अगर आपके Mobius transformation के पास दो फिक्स्ड पॉइंट है, एक फिक्स्ड पॉइंट के लिए भी मैंने आपको बताया था, ठीक है, उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि अगर एक फिक्स्ड पॉइंट है तो सीधा पैराबोलिक कह देना। बट अगर आपके पास दो फिक्स्ड पॉइंट है ना, तो उस केस में आपको इस ट्रांसफॉर्मेशन की जरूरत इसलिए पड़ी यहाँ लिखने की, ताकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ जो के है ना, इसकी वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेगा फिर कि आपकी Mobius transformation का नेचर कैसा होगा। तो देखिए यहाँ, अगर यहाँ आपका के ग्रेटर देन ज़ीरो है, के की वैल्यू यहाँ क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो उस केस में जो आपकी Mobius transformation होगी ना, उसका जो नेचर होगा वो क्या होगा, हाइपरबोलिक होगा, हाइपरबोलिक, ठीक है, ये पहली कंडीशन है। अगर यहाँ जो आपके पास के है, इसकी वैल्यू क्या है, e raise to power iota alpha, ठीक है, यहाँ जो अल्फा है नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, तो उस केस में आपके पास जो नेचर होगा, आप क्या कहोगे, वो क्या होगा, लॉक्सोड्रोमिक होगा, लॉक्सोड्रोमिक। थर्ड क्या है, अगर के की वैल्यू क्या है, ए इंटू आयोटा अल्फा है, और यहाँ अल्फा की वैल्यू नॉट इक्वल टू वन है और अल्फा नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, ठीक है, तो उस केस में आपके पास ये क्या होगा, सॉरी, यहाँ जो नेचर होगा वो क्या होगा, इलिप्टिकल होगा, क्या होगा, इलिप्टिकल होगा, ठीक है। और यहाँ आपका जो नेचर होगा वो क्या होगा, लॉक्सोड्रोमिक होगा, लॉक्सोड्रोमिक। यही था आपका नेचर ऑफ Mobius transformation, ठीक है। तो अगर आपको नेचर पूछा जाएगा ना, तो नेचर में आपको बस यही करना है, अगर एक फिक्स्ड पॉइंट निकलता है तो आप सीधा ही कह दोगे कि वो पैराबोलिक है। अगर दो फिक्स्ड पॉइंट निकलते हैं फिर आपको ये फॉर्म बनानी पड़ेगी और इसमें के की वैल्यू को चेक करना पड़ेगा, के की वैल्यू आपकी कैसी आ रही है, उसके ऊपर फिर डिपेंड करेगा कि आपकी जो Mobius transformation है उसका नेचर कैसा है, ठीक है। चलिए अब हम कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। Find the fixed points, normal form and nature of the following transformations. हमें कुछ ट्रांसफॉर्मेशंस गिवन होंगी, हमें उन ट्रांसफॉर्मेशंस के लिए फिक्स पॉइंट निकालने हैं, उसकी नॉर्मल फॉर्म निकालनी है और नेचर निकालना है जो हमें Mobius Transformations गिवन होंगी। हमें जो फर्स्ट Mobius transformation गिवन है वो है w is equal to three z minus four upon z minus one. इसका सबसे पहले क्या निकालेंगे, फिक्स पॉइंट निकालेंगे। तो इसके फिक्स पॉइंट कैसे निकालेंगे, आपको पता है जब आपके पास कोई ट्रांसफॉर्मेशन गिवन होती है वहाँ हम w को z के साथ रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है, और उसके बाद हम z की वैल्यूज़ को निकालते हैं। जो z की वैल्यू हमारे पास आती है वही हमारे क्या होते हैं, फिक्स पॉइंट्स होते हैं। तो यहाँ मैंने w को z पुट कर दिया, w की जगह मतलब z लिख दूंगा, तो z is equal to three z minus four upon z minus one आ गया। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, ये उधर चला जाएगा तो z into z minus one is equal to three z minus four आ गया। Z को अंदर मल्टीप्लाई करवाओ तो क्या आएगा, z square minus z आ जाएगा, is equal to three z minus four आ गया, ठीक है। यहाँ भी z आएगा, ये नहीं आएगी चीज़।
अब नेक्स्ट टाइम में अब हम क्या करेंगे, थ्री जेड माइनस फोर को उधर ले आते हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, minus three Z plus four आ जाएगा। अब minus z minus three Z क्या होता है, माइनस फोर जेड होता है, प्लस फोर, और यहाँ z square is equal to zero. इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व आप खुद कर सकते हो। तो यहाँ से आपके पास जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू कॉमा टू आ जाएगी, ठीक है। तो आपके पास मतलब कि कितने फिक्स्ड पॉइंट आ गए, एक ही फिक्स्ड पॉइंट आया है, क्योंकि अगर आपके पास सेम वैल्यूज आती है ना जेड की, तो उसका मतलब हम क्या लेकर चलेंगे, एक ही हमारे पास वैल्यू आई है, टू आई है, ठीक है। तो इन दिस केस जहाँ thus z is equal to two is only the fixed point, is only the fixed point, ठीक है। तो ये हमारे फिक्स्ड पॉइंट निकल गए, ठीक है। चलिए अब हम निकालेंगे नेचर, निकालते हैं पहले। तो नेचर कैसे निकालेंगे, सिंपल सी बात है, फिक्स पॉइंट के ऊपर डिपेंड करता है नेचर क्या होगा। मैंने आपको बताया था nature of the Mobius transformation में। तो यहाँ फिक्स पॉइंट कितने निकले हैं, एक ही फिक्स पॉइंट निकला है, और जब आपका एक फिक्स पॉइंट निकलता है तो उस केस में आपके पास नेचर क्या होता है ट्रांसफॉर्मेशन का, पैराबोलिक। तो नेचर क्या है, पैराबोलिक। क्यों? क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक ही फिक्स्ड पॉइंट है। अभी मैंने आपको बताया था nature of the Mobius transformation में, अब Mobius transformation with one fixed point is parabolic, ठीक है, ये पैराबोलिक होगा। चलिए अब हम बात करते हैं नॉर्मल फॉर्म की। नॉर्मल फॉर्म हमने कुछ थ्योरम्स करी थी ना अभी इसी वीडियो में, तो थ्योरम्स में जो आपकी सेकंड और थर्ड थ्योरम थी, ठीक है, उसमें हमने नॉर्मल फॉर्म्स पढ़ी थी दो। ये देखिए सेकंड थ्योरम जिसमें हमने ये नॉर्मल फॉर्म पढ़ी थी, इसको हम क्या कहते हैं, नॉर्मल फॉर्म कहते हैं। कब? जब आपके पास दो फिक्स्ड पॉइंट निकल के आते हैं, ठीक है। सिमिलरली थर्ड थ्योरम में हमने ये एक फॉर्म पढ़ी थी, इसको भी हम नॉर्मल फॉर्म कहते हैं, पर कब? जब फिक्स्ड पॉइंट हमारे पास क्या होता है, एक ही होता है, ठीक है। तो अभी हमने, हम जो क्वेश्चन कर रहे थे उसमें आपके पास कितने फिक्स पॉइंट निकले हैं, एक ही तो निकला है, z is equal to two, ठीक है। तो इसका मतलब आपकी जो नॉर्मल फॉर्म होगी ये होगी, तो हमें यही नॉर्मल फॉर्म को प्रूव करना है। तो हम कैसे करेंगे, आप लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलोगे और राइट हैंड साइड को प्रूव कर दोगे, ठीक है। तो यहाँ मैं जो जनरल नॉर्मल फॉर्म है उसको मैं लिख रहा हूँ, वो क्या होती है, जब आपके पास एक ही फिक्स पॉइंट निकला है, one upon W minus Q is equal to one upon Z minus Q plus K, ठीक है। तो हम one upon W minus Q से स्टार्ट करेंगे और इसको इसके इक्वल प्रूव कर देंगे, और यहाँ फिर आपके पास के की वैल्यू भी आ जाएगी, ठीक है। यहाँ क्यू आपके पास कौन है, क्यू आपका फिक्स पॉइंट होता है, जो एक फिक्स पॉइंट निकला है, क्या निकला है, टू निकला है ना, यहाँ क्यू की जगह हम टू पुट कर देंगे। मतलब हमें क्या प्रूव करना है, हमें प्रूव करना है one by W minus two is equal to one by Z minus two plus K के इक्वल है। के की वैल्यू हमें बाद में पता चलेगी क्या होगी, ठीक है। तो ये चीज़ हमें क्या करनी है, प्रूव करनी है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से नॉर्मल फॉर्म के लिए।
चलिए स्टार्ट कीजिए। One upon W minus Q, fixed point क्या है, टू है, तो क्यू की जगह टू आएगा, ठीक है। चलिए यहाँ डब्ल्यू की वैल्यू पुट कीजिए, डब्ल्यू की वैल्यू क्या थी, ये थी ना, यहाँ पुट कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा one upon three Z minus four upon Z minus one minus two, ठीक है। एलसीएम लीजिए, one upon three Z minus four minus two into Z minus one, और पूरे के नीचे क्या आ जाएगा, जेड माइनस वन आ जाएगा। इसको मैं ऊपर ही सीधा लिख देता हूँ, तो जेड माइनस वन मैंने ऊपर लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट टर्म में इस टू को मैं अंदर मल्टीप्लाई करा देता हूँ, यहाँ कराते हैं, तो ये आ जाएगा जेड माइनस वन अपॉन में टू को अंदर मल्टीप्लाई करवाओ तो three Z minus four minus two Z plus two आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आ गई। नेक्स्ट टाइम में जेड माइनस वन अपॉन में three Z minus two Z क्या होता है, जेड होता है, ठीक है। माइनस फोर प्लस टू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। आप इस जेड माइनस वन को ऐसे लिख सकते हो, z minus two plus one ऐसे लिख सकते हो, माइनस वन को माइनस टू प्लस वन मैंने लिख दिया, ठीक है। तो, तो ये दोबारा माइनस वन ही बन जाना है, अपॉन में z minus two. अब z minus two इसके नीचे भी ले जाओ और z minus two इसके नीचे भी ले जाओ, तो क्या आ जाएगा, z minus two by z minus two plus one upon z minus two आ जाएगा। ये कट के क्या आ गया, वन आ गया, one plus one upon z minus two आ गया, ठीक है। तो आपके पास one upon W minus two किसके इक्वल आ गया, इसके इक्वल आ गया, और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। तो यहाँ से आपके पास के की वैल्यू क्या आई है, वन आई है, ठीक है, ये रही वन, ठीक है। क्वेश्चन करते हैं, ये क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, फिक्स पॉइंट। फिक्स पॉइंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, W को Z put करते हैं। Z put करो तो Z is equal to three iota Z plus one upon Z plus iota, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में अब हम क्या करेंगे, इसको उधर मल्टीप्लाई करेंगे, तो Z into Z plus iota is equal to three iota Z plus one आ जाएगा। अब नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, Z को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो Z square plus Z iota is equal to three iota Z plus one. Next step में अब हम क्या करेंगे, इसको उधर लेकर आएंगे, Z square plus Z iota minus three iota Z minus one is equal to zero. Next step में अब हम क्या करेंगे, यहाँ जेड स्क्वायर आ गया, या Z iota minus three iota Z क्या आ जाएगा, माइनस टू आयोटा जेड आ जाएगा, minus one is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में अब हम क्या करेंगे, आप इसको लिख सकते हो माइनस वन को आयोटा का स्क्वायर लिख सकते हो, ठीक है। अब ये जो है ये z minus आयोटा का होल स्क्वायर बन रहा है, आप देख सकते हो z का स्क्वायर, इसको खोलोगे तो क्या आएगा, z का स्क्वायर ये है, प्लस आयोटा का स्क्वायर ये है, minus two into iota into Z तो ये है, ठीक है। तो इसका मतलब इस पूरे को हम ये लिख सकते हैं इज इक्वल टू जीरो। यहाँ से हमारे पास z की क्या वैल्यू आ जाएगी, z minus iota is equal to zero आ जाएगा, स्क्वायर को खोलेंगे तो, ठीक है। तो z is equal to iota आ गया, ठीक है। तो z की वैल्यू क्या आ गई, आयोटा आ गई। तो यहाँ आपके पास फिक्स्ड पॉइंट कितने हैं, फिक्स्ड पॉइंट क्या है, आयोटा है, ठीक है, ओनली वन, एक ही है, एक ही फिक्स पॉइंट है। नेचर निकाल सकते हैं अब आप, नेचर क्या होगा, अगर एक ही फिक्स पॉइंट होता है तो क्या होता है नेचर, पैराबोलिक, तो वही हमने लिख दिया। नॉर्मल फॉर्म कैसी आएगी, one upon W minus Q is equal to one upon Z minus Q plus K जैसी फॉर्म आएगी। क्यू यहाँ कौन है, फिक्स पॉइंट है, वो कौन है, आयोटा, मतलब कि W, one upon W minus iota is equal to one upon Z minus iota plus K. इसके ये चीज़ आपको प्रूव करनी है। तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलेंगे। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, one upon W minus iota है। डब्ल्यू की वैल्यू पुट करो, ये थी, यहाँ पुट कर दो, तो क्या आ जाएगा, three iota Z plus one upon Z plus iota, ठीक है, माइनस वन, और इस पूरे के लिए ऊपर क्या है, वन है, ठीक है, वन अपॉन में है ना ये, ये। तो नेक्स्ट टाइम में अब हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लो नीचे, तो ये आ जाएगा, इसको उधर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस जेड माइनस आयोटा, क्योंकि ये माइनस लगा था ना, अंदर मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, और यहाँ one plus three iota Z और ऊपर जेड प्लस आयोटा आ जाएगा। ये इस चीज़ का अगर आप नीचे एलसीएम लोगे, ठीक है, ये नीचे आ जाएगी जेड प्लस आयोटा, बाद में ये रेसिप्रोकल होकर ऊपर चली जाएगी, ठीक है, तो मैंने सीधा ही ऊपर भेज दिया। अब नेक्स्ट टाइम में अब आप क्या कर सकते हो, सॉरी यहाँ, यहाँ ना वन नहीं है, आयोटा है, ठीक है, तो ये यहाँ भी आयोटा लगेगा और यहाँ भी आयोटा लगेगा, क्योंकि वन मल्टीप्लाई नहीं हुआ अंदर, माइनस वन मल्टीप्लाई नहीं हुआ, माइनस आयोटा अंदर मल्टीप्लाई हुआ है, ठीक है, तो यहाँ जेड के साथ आयोटा लगेगा और यहाँ आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम में जेड प्लस आयोटा अपॉन में three iota Z plus one minus Z iota, iota square को हम क्या लिख सकते हैं, वन, तो यहाँ प्लस वन आ गया, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में आप क्या कर सकते हो, ये थ्री आयोटा जेड है, ये माइनस जेड आयोटा है, मतलब कि ये क्या बन गया, टू आयोटा जेड बन गया, ठीक है। तो वही करेंगे अब हम, जेड प्लस आयोटा अपॉन में क्या आ जाएगा, two iota Z plus two आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये वन प्लस वन टू हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ आ गई आपके पास। अब हम नेक्स्ट टाइम में क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप क्या करो, टू आयोटा को कॉमन निकाल लो, तो जेड प्लस आयोटा अपॉन में यहाँ से टू आयोटा को कॉमन निकाल लेते हैं तो ये आ जाएगा Z plus two upon sorry one upon iota आ जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है आयोटा अगर डिनोमिनेटर में होता है तो हम रैशनलाइज कर लेते हैं, तो आयोटा से मल्टीप्लाई आयोटा से डिवाइड कर देंगे, तो ये क्या बन जाएगा, नीचे तो आयोटा स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है, तो इसका माइनस यहाँ लगा दिया तो जेड माइनस और ये आयोटा यहाँ लग जाएगा, आयोटा आ जाएगा, ठीक है, और बाहर two iota as it is और ऊपर two Z plus iota as it is. यहाँ हम आयोटा को क्या लिख सकते हैं, plus two iota minus iota, ठीक है। तो यहाँ जेड माइनस आयोटा को इकट्ठा लिख दो, प्लस टू आयोटा आ जाएगा, अपॉन में two iota into Z minus iota आ जाएगा, ठीक है। इसको इसके नीचे भी ले जाओ, इसको इसके नीचे भी ले जाओ पूरे को, तो क्या आ जाएगा, जेड माइनस आयोटा अपॉन में two iota into Z minus iota plus two iota upon two iota into Z minus iota आ जाएगा। जेड माइनस आयोटा से जेड माइनस आयोटा कट गया, टू आयोटा से टू आयोटा कट गया, आपके पास क्या आ गया, one upon two iota plus One upon z minus iota आ गया, ठीक है। यहाँ क्या कर दो, यहाँ क्या करो आप रैशनलाइजेशन कर दो, क्योंकि नीचे आपको आयोटा दिख रहा है तो आपको पता है हम उस केस में क्या करते हैं, रैशनलाइज कर देते हैं, तो iota into iota, iota upon iota कर दिया, आयोटा से मल्टीप्लाई कर दिया और डिनोमिनेटर को भी आयोटा से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। ये आ जाएगा iota upon two, iota into iota क्या हो गया, आयोटा स्क्वायर हो गया, तो मतलब माइनस आ गया, माइनस वन आ गया, ठीक है, plus one upon z minus iota आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में क्या चल रहा था, one upon W minus iota चल रहा था, तो हमारे पास ये फॉर्म आ चुकी है, ठीक है। और ये आपकी किसकी वैल्यू है, के की वैल्यू है। आपको ये फॉर्म चाहिए थी ना, ये वाली फॉर्म, तो वही तो आई है यहाँ, देखिए, ठीक है।